दोस्तों सभी का मेरे YouTube channel kanoonkiAwaaz में आपका स्वागत है। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा चैनल kanoonkiAwaaz सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर दबा ले, जिससे आपको नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों आज बात करते हैं 420 चीटिंग चल कपट किसे कहते हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, जब तक आप अंत तक नहीं देखोगे आपके समझ में नहीं आएगा। अगर कोई व्यक्ति किसी के साथ 420 करता है, फ्रॉड करता है, चीटिंग करता है तो उसे क्या सजा होती है, आप इस वीडियो से जान सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने पर ही आपको पता लगेगा किसी के साथ अगर छल कपट या चीटिंग करते हैं तो उसे क्या सजा होती है। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। 420 जब कोई व्यक्ति अपने निजी लाभ के लिए किसी भी दूसरे व्यक्ति की संपत्ति को प्राप्त करने या उसके साथ छल कपट करके उसकी संपत्ति को प्राप्त कर लेता है, उसके लिए वह नकली हस्ताक्षर करे या उस पर किसी प्रकार का आर्थिक या मानसिक दबाव बनाकर उसकी संपत्ति को प्राप्त करता है, तो उन परिस्थिति में लाभ प्राप्त करने वाले व्यक्ति के खिलाफ 420 में मुकदमा पंजीकृत किया जाता है। कोई भी व्यक्ति अगर किसी भी व्यक्ति को दबाव में लेकर या उसके साथ किसी भी व्यक्ति के द्वारा कहलाकर बहला फुसलाकर या नकली हस्ताक्षर कर उसके साथ अगर छल कपट करता है तो उस व्यक्ति के खिलाफ 420 में मुकदमा पंजीकृत किया जाता है। और इसके बाद में उस व्यक्ति को कितने साल की सजा होती है, इस 420 में जो व्यक्ति इस धारा के अंतर्गत 7 वर्ष का कारावास प्लस जुर्माना एवं गैर जमानती संज्ञा अपराध की श्रेणी में आता है। किसी भी न्यायाधीश द्वारा विचारणीय है, न्यायालय की अनुमति से पीड़ित व्यक्ति द्वारा समझौता किया जाता है। अगर किसी भी व्यक्ति के खिलाफ कोई भी व्यक्ति अगर 420 करता है तो उसको 7 वर्ष की सजा प्लस जुर्माना एवं ये संज्ञा अपराध की श्रेणी में आता है। लेकिन जो पीड़ित व्यक्ति है उसके द्वारा न्यायालय द्वारा समझौता किया जा सकता है। इसलिए दोस्तों किसी भी व्यक्ति के खिलाफ अगर कोई 420 बनती है तो उसे 7 साल की सजा प्लस जुर्माना या आर्थिक दंड दिया जाता है। लेकिन दोस्तों इसमें अगर चाहे वो पीड़ित व्यक्ति तो न्यायालय की अनुमति से समझौता कर सकता है इस धारा में 420 में। इसके साथ साथ किसी भी अभियुक्त को जेल से छुड़ाने के लिए न्यायालय के सामने जो धन राशि जमा की जाती है या देने की प्रतिज्ञा ली जाती है, उस राशि का बॉन्ड के रूप में भरा जाता है, इसे ही जमानत कहा जाता है। किसी भी व्यक्ति की अगर जमानत पर कोर्ट द्वारा छोड़ा जाता है तो उसे एक बॉन्ड बनाया जाता है। उसमें ये कहा जाता है कि इस 1 लाख या 2 लाख रुपए की जमानत राशि पे आपको जमानत दी जाती है। वो जमानत के तौर पर उस व्यक्ति के द्वारा उसे जमानत दी जाती है। इस प्रकार के जो बॉन्ड भरा जाता है उसे जमानत कहलाता है। 420 में अगर कोर्ट द्वारा उस व्यक्ति को जमानत दी जाती है तो उससे किसी भी व्यक्ति द्वारा जमानत की राशि ली जाती है और जमानत के तौर पर उसे बॉन्ड भराया जाता है। इसलिए दोस्तों, कोई भी व्यक्ति अगर इस प्रकार का प्रकोप या इस प्रकार का कृत्य करता है तो उसे कोर्ट चाहे तो जमानत दे सकती है या खारिज कर सकती है। इसके साथ साथ यदि किसी व्यक्ति को धारा 420 के अंतर्गत गिरफ्तार किया जाता है तो वह सत्र न्यायालय में अग्रिम जमानत के लिए आवेदन कर सकता है। मान लो अगर किसी व्यक्ति को 420 में फंस जाता है तो वो डीजे कोर्ट में न्यायालय के समक्ष अग्रिम जमानत भी कर सकता है, लेकिन न्यायाधीश द्वारा स्वीकृति प्रदान करने के उपरांत अभियुक्त को जमानत प्रदान की जा सकती है। अभी तक जमानत के लिए कोई निर्धारित प्रक्रिया नहीं है। ये लेन देन की प्रकृति को आरोप की गंभीरता पर निर्भर करता है। कोर्ट चाहे तो उसे जमानत दे सकता है, कोर्ट चाहे तो उसकी जमानत खारिज कर सकता है। ये उसकी जमानत, उसके आरोप, उसकी प्रक्रिया, उसकी लेन देन, वो किस प्रकार का व्यक्ति है, उस पर कोई पहले कोई केस वेस नहीं है, ये सारी चीज़ें उसमें देखी जाती है। इसी प्रकार कोई भी व्यक्ति अगर इस प्रकार का कृत्य करने के बाद भी 420 के तहत बिना गिरफ्तार हुए अग्रिम जमानत न्यायालय में पेश कर सकता है, चाहे तो न्यायालय उसे जमानत दे सकती है या उसे खारिज कर सकती है। इसके साथ साथ जमानत के लिए ऐसी धाराएं जिसमें 10 वर्ष का कारावास का प्रावधान होता हो तो उसे 90 दिन के भीतर जांच एजेंसी को चार्जशीट दाखिल करना पड़ता है। अगर किसी भी केस में अगर 10 साल से ज़्यादा सजा होती है तो उसमें पुलिस द्वारा चालान को 90 दिन के अंदर अंदर ही पेश करना अनिवार्य होता है। यदि इस समय अवधि में चार्जशीट दाखिल नहीं होती है तो अभियुक्त को जमानत दे दी जाती है। अगर किसी भी कारणवश पुलिस चालान पेश करने में देरी करती है तो कोर्ट को ये लगता है कि इसमें 420 का कोई फंडा नहीं है तो वो उसे जमानत दे सकती है। अगर किसी धारा में 10 वर्ष से कम सजा का प्रावधान है तो उसमें पुलिस द्वारा चालान को 60 दिन के भीतर ही दाखिल करना होता है। यदि इस अवधि में चार्जशीट दाखिल नहीं होती तो अभियुक्त को जमानत दे दी जाती है। जमानत के समय न्यायाधीश अभियुक्त के क्रिमिनल रिकॉर्ड की गहन जांच करते हुए उसके आधार पर जमानत देने का निर्णय लिया जाता है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति के खिलाफ अगर 420 का मुकदमा दर्ज हो जाता है तो उस व्यक्ति को कोर्ट उस व्यक्ति की पूरी प्रक्रिया, उसकी पूरी जो चार्जशीट है उसको देखता है, उस व्यक्ति का क्रिमिनल रिकॉर्ड देखता है कि इससे पहले कोई ऐसा कोई करते नहीं किया है। इस सारी चीज़ें देखने के बाद ही उस व्यक्ति को जमानत दे दी जाती है। अगर दोस्तों आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।